अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद शराज है। Welcome to KTrade's weekly sales ideas video. हमने इस वीक भी एक रिपोर्ट शाया की है जिसमें हमने मुख्तलिफ स्टॉक्स को हाईलाइट किया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं निशात मिल्स की। निशात मिल्स पाकिस्तान की one of the leading textile export based company है। इसका तकरीबन अगर हम वॉल्यूम्स देखें तो 65% ऑफ द जो इनकी सेल्स होती हैं वो एक्सपोर्ट बेस्ड होती हैं। सो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है इस कंपनी को कि मेजोरिटी मेजोरिटी इनकी जो अर्निंग्स आ रही होती हैं वो फ़ॉरेन डोमिनेटेड करेंसी में आ रही होती हैं। अगर पिछले साल के रिज़ल्ट की बात करें तो रेवेन्यू में हमें एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी। तकरीबन हमें बाईस फ़ीसद कंपनी के ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर रेवेन्यूज़ में ग्रोथ मिली थी एंड बॉटम लाइन में भी हमें अट्ठारह फ़ीसद की ग्रोथ नज़र आई थी, जो कंपनी की स्ट्रॉन्ग बॉटम लाइन को दिखाती है। That was well supported by other income. तकरीबन हमें 83 परसेंट इनकी जो अदर इनकम है उसमें सालाना इजाफ़ा देखने को मिला। ऑब्वियसली निशात मिल्स वैसे तो एक टेक्सटाइल कंपनी है, बट साथ में एक होल्डिंग कंपनी भी है जिसकी मुख्तलिफ दूसरी कंपनीज़ में स्टेक्स हैं, जैसे निशात पावर्स है, इसी तरह लाल पीर है, पाक जन है, इसी तरह एम सी बी है एंड मुख्तलिफ और भी प्राइवेट स्पेस में कंपनीज़ हैं जिनको निशात मिल्स जो है उसमें स्टेक ओन करती है। तो that's why we have always seen कि निशात मिल्स की जो बॉटम लाइन है that is well supported by other income, जो कि इसकी अदर जो इन्वेस्टमेंट्स होती है वहाँ से आ रही होती है। हम समझते हैं कि कंपनी ने लास्ट टाइम जो रिज़ल्ट अनाउंस किया था वो एक अच्छा रिज़ल्ट था एंड सबसे अच्छी बात कि कंपनी ने जो डिविडेंड पे आउट है वो मार्केट एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा दिया था। यूजुअली कंपनी जो है वो अगर हम पिछले कुछ सालों से पैटर्न फॉलो करें तो आइडियली उसका चार रुपये का पे आउट आना चाहिए था, बट कंपनी ने पाँच रुपये का पे आउट दिया। That's why we have seen कि स्टॉक की प्राइस जो है वो स्टेबल रही और अपिश ट्रेंड पे रही। हाईलाइट करने का मकसद ये था कि आज स्टॉक की एक्स डेट थी, तो आज स्टॉक जो है माइनस डिविडेंड प्राइस जो है इसने ओपन होना था। सो वी थॉट कि it would be a good price के जिसमें स्टॉक की एक्यूमुलेशन की जाती की जा सकती है। Further more we also think कि जो लास्ट क्वार्टर था उसमें इस कंपनी ने हैवी टैक्सेशन बुक की थी because of the super tax impact. हमें लगता है कि जो अभी कमिंग क्वार्टर का रिजल्ट आ रहा होगा सितंबर क्लोजिंग का, इसमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हम देखेंगे कि अच्छी ग्रोथ हमें नज़र आएगी कंपनी की बॉटम लाइन में। दैट्स वाई हमने इस स्टॉक को हाईलाइट किया है। हम समझते हैं कि जो लास्ट क्वार्टर में मुख्तलिफ कंपनीज़ ने डिविडेंड भी दिए थे वो अदर इनकम में इस बार रिफ्लेक्ट हो रहे होंगे, तो बॉटम लाइन और अच्छी आ सकती है। इसीलिए इस स्टॉक को हाईलाइट किया गया है। KTrade निशात मिल्स को कवर करती है। We have a eighty four rupees per share target price for the stock. हम समझते हैं कि स्टॉक जो है वो काफ़ी अंडर वैल्यू है, दो के मल्टीपल से नीचे ट्रेड कर रहा है और जिस तरह की एक होल्डिंग कंपनी है, कोर बिजनेस बेशक इसका टेक्सटाइल्स का है, बट एक होल्डिंग कंपनी भी है और जिस तरह की इसकी स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स हैं और वहाँ से जो इनकम आ रही है वो काफ़ी अच्छी इनकम आती है, जिसकी वजह से हमेशा इसकी बॉटम लाइन को जो है वो ग्रोथ मिलती है। सो दैट्स वाई हमने इस स्टॉक को हाईलाइट किया। हम समझते हैं कि ये स्टॉक बहुत अच्छी कैपिटल अपसाइड रखता है।
दूसरे स्टॉक को डिस्कस कर लेते हैं। तो हमने जो दूसरा स्टॉक इस वीक हाईलाइट किया था वो भी टेक्सटाइल से रिलेटेड ही है, that is Interloop. Interloop Pakistan की one of largest textile company है। सबसे अच्छी बात जो इंटरलूप को मुमताज़ करती है कि हमेशा से जब भी एक्सपोर्ट के नंबर आते हैं टेक्सटाइल स्पेस में तो इंटरलूप पाकिस्तान की पब्लिक स्पेस में सबसे बड़ी कंपनी के तौर पर सामने आती है। हमने रिसेंटली देखा था कि कंपनी के जो रेवेन्यूज़ थे उनमें ठीक ठाक ग्रोथ हमें देखने को मिली। 20 अरब से ज़ायद की कंपनी ने प्रॉफिटेबिलिटी दिखाई, जो कि एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। हमें लगता है कि कंपनी का तकरीबन 90% of the revenue is export base और जो कि बहुत अच्छे आ, इनके क्लाइंट्स हैं जिनमें इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं जिनको ये अपने निट वेयर और बाकी सारी चीज़ें जो वो प्रोवाइड कर रहे होते हैं। तो इतना एक ग्लोरियस इनका पोर्टफोलियो है, पोर्टफोलियो ऑफ क्लाइंट्स है, जिसकी वजह से हमेशा हम देखते हैं कि इंटरलूप के जो रेवेन्यूज़ हैं वो हमेशा हाई साइड पे आते हैं। कंपनी ने बहुत अच्छे तरीके से अपने मार्जिन्स भी मेंटेन किए हुए हैं। एक चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि रिसेंटली we have seen कि एक न्यूज़ है कि गैस प्राइसेस को बढ़ाना है, जिसकी वजह से हमें अंदेशा है और बाकी सारे प्लेयर्स को भी अंदेशा था कि शायद कंपनीज़ की जो एनर्जी कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी, बट इंटरलूप का ज़्यादा रिलायंस जो है वो आर एल एन जी के ऊपर है, जिसकी वजह से इसका जो बहुत महदूद रिलायंस जो है वो नेचुरल गैस पर है। हमें लगता है कि जो गैस प्राइसेस बढ़ेंगी उसका खासकर इंटरलूप पे इम्पैक्ट नहीं आएगा, तो इंटरलूप उस चीज़ से प्रोन है। तो हमें लगता है कि इंटरलूप अपनी कॉस्ट भी बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकेगा। जिस तरीके की कंपनी के एक्सपोर्ट चैनल है वहाँ से रेवेन्यूज़ बहुत अच्छे आने की उम्मीद है। कंपनी एक्सपेंशन पर है, अपने ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टी विजन के ऊपर काम कर रही है, अपने चाहे वो इनका निटवेयर का सेगमेंट हो चाहे इनका डेनिम का सेगमेंट हो, कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पे अपनी सेल्स को मज़ीद बेहतर बनाएं और नए एक्सपोर्टिंग एवेन्यूज़ को तलाश करें। KTrade इंटरलूप को कवर करती है। हमारी सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर शेयर की टारगेट प्राइस है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो इंटरलूप को मुमताज़ करती है कि साल में इनका डिविडेंड भी आता है और बोनस भी रिसेंटली कंपनी ने दिया है। So we are also expecting कि इसमें जो है वो अच्छी कैपिटल अपसाइड एक्सपेक्टेड है, दैट्स वाई हमने इंटरलूप को हाईलाइट किया है। इस वीक जो हमने तीसरा स्टॉक हाईलाइट किया था that was सरले। सरले पाकिस्तान की one of leading pharmaceutical company है। इसमें जो एक चीज़ हमने बहुत अच्छी नोट की वो ये की कि कंपनी की जो सेल्स हैं उसमें तकरीबन बाईस फ़ीसद का सालाना में इजाफ़ा देखने को मिला। हमें लगता है कि जो रिसेंटली जो इंटरेस्ट रेट राइज़ हुआ था एंड फॉलिंग पी के आर था अगेंस्ट यू एस डी, वो दोनों चीज़ें बहुत नेगेटिव थी फार्मा सेक्टर के लिए, because cost of doing business बढ़ रहा था। दैट्स वाई वी थॉट कि यहाँ पे फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स में इन्वेस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। बट रिसेंटली दो चीज़ें तब्दील हुई हैं। एक कि इंटरेस्ट रेट अपनी जगह पे रुक गए हैं। सेकंड चीज़ ये है कि रिसेंटली वी हैव सीन कि जो रुपी की डिवैल्यूएशन थी उसमें एक बहुत बड़ा स्टॉपेज लगा है और अब रुपी जो है वो गेन कर रहा है against USD। USD was trading against against PKR around 307, now up to 77 पे ट्रेड कर रहा है। तो जो PKR की रिकवरी है against USD, that is very helpful for the pharmaceutical sector because इनको मोस्टली अपने रॉ मटेरियल्स इंपोर्ट करने होते हैं। सो अगर PKR की रिकवरी होती है तो इनको कॉस्टिंग में काफ़ी फ़ायदा होता है। सेकंड चीज़ हमें लगता है कि रिसेंटली जो infilation का ट्रेंड है उसमें भी एक स्टॉपेज आया है। आगे जाके वी माइट बी सीइंग के इंटरेस्ट रेट्स पर भी कट लगना शुरू हो जाएँ, तो जो बिजनेस एनवायरनमेंट है फॉर द फार्मास्यूटिकल सेक्टर वो भी बेहतर होना शुरू हो जाएगा। इस पूरे पस मंज़र में हमें लगता है कि सरले पाकिस्तान एक बहुत अच्छी कंपनी है जिसका नॉट ओनली लोकल सेल्स में भी अच्छी खासी पेनिट्रेशन है बल्कि एक्सपोर्ट में भी बहुत अच्छी पेनिट्रेशन है। तकरीबन 10% इन्होंने ग्रोथ दिखाई थी अपनी एक्सपोर्ट सेल्स में, 28% लोकल सेल्स में भी ग्रोथ दिखाई थी। हमें लगता है दोनों चीज़ें कंपनी को बहुत अच्छा सपोर्ट करेंगी। सेकेंडली सरले पाकिस्तान का आईपीओ भी एक्सपेक्टेड है, ऑल्दो करंट सर्कमस्टांसेस में फ़िलहाल ऐसा नहीं लगता कि फौरी तौर पर होगा, बट जब भी होगा बहुत अच्छी वैल्यूएशन जो है वो सरले को मिलेगी। सेकंड चीज़ जो हमें लगती है कि रिसेंटली कंपनी के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ हुई कि सरले ने राइट्स की सब्सक्रिप्शन के लिए एक नोटिस इशू किया था। उस पर हमें देखने को मिला कि तकरीबन 79% से ज़्यादा लोगों ने उसको सब्सक्राइब किया एंड बाकी कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उन्होंने सब्सक्राइब कर लिया। तो इनको जो पैसों की रिक्वायरमेंट थी जिसके लिए इन्होंने राइट सब्सक्रिप्शन की है वो भी करीब में मुकम्मल होता हुआ नज़र आ रहा है। तो कंपनी की जो प्रोस्पेक्ट्स हैं, चाहे वो बिज़नेस के हवाले से हों चाहे वो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स हों, वो काफ़ी बेहतर हो रहे हैं। दैट्स वाई हमने हाईलाइट किया है कि सरले पाकिस्तान को करंट लेवल्स पे ज़रूर देखना चाहिए। ये थे हमारे इस वीक के तीन sales ideas of the week. मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी रिपोर्ट को स्टडी कर सकते हैं या हमें रीच आउट कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया चैनल्स पे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।